ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
Corona go go corona corona.
ताली बजा करके, थाली बजा करके, घंटी बजा करके।
बनाता है। गाय का गोबर भी गौमूत्र की तरह ही मूल्यवान होता है।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। कोरोना के बढ़ते खतरे के मद्देनज़र 21 दिन का कर्फ्यू का ऐलान वज़ीर आज़म की जानिब से किया गया, जिसके बाद BELGAUM शहर में अफरा तफरी का माहौल दिखने लगा। अचानक लोग राशन और रोज़मर्रा की चीज़ें जुटाने में लगे। बाज़ारों में रात 12 बजे भी भीड़ नजर आने लगी। देर रात तक लोगों की सड़कों पर आवाजाही दिखाई दे रही थी। किसी तरह से खाने की चीज़ों को हासिल करने की जल्दबाजी में अवाम जुटी हुई थी। पुलिस महकमा भी देर रात तक नजर नहीं आ रहा था। कुछ देर की राहत को महसूस किया जा रहा था। BELGAUM शहर में भी कोरोना वायरस के मुतासिर लोगों की फहरिस्त हुकूमत की जानिब से शाया की हुई है, जिसमें तकरीबन 75 लोगों के नाम शामिल है। मुतासिर से मुराद ये लोग ज़ेर निगरानी है जो बाहर गांव से आए हैं, बैरूनी ममालिक से BELGAUM में आए लोगों को ज़ेर निगरानी में रखा हुआ है। यह भी हिदायत दी गई है कि इन्हें होम क्वारंटाइन में रखा जाए। उनके हाथों पर मुहर भी लगा दी गई है, यानी कि सील भी मार दिया गया, घर में इनके लिए अलग रहने का इंतज़ाम हो। कर्नाटक हुकूमत ने यह भी ऐलान किया है कि शक के दायरे में जिन्हें दाखिल किया गया है इन्हें तकरीबन 14 दिन तक एहतियाती होम क्वारंटाइन में रखा जाए, जिसमें BELGAUM शहर और अतराफ के 75 लोग शामिल हैं। इस फहरिस्त को आप इंटरनेट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। हुकूमत का कहना है कि जो भी शख्स बाहरी मुल्क से वापस आया है जिस पर निगरानी रखी गई है, इसको जाहिर करने से इतना ज़रूर हो सकता है कि कहीं आपके अड़ोस पड़ोस में रहने वाला शख्स मुतासिर तो नहीं है, या अगर ये भी कहा जाए कि जिसने भी, अ, जिसे घर में रहने की हिदायत देने के बावजूद अगर कोई बाहर घूम रहा हो तो इसके बारे में 100 नंबर पर या 104 पर डायल करके बता सकते हैं, ताकि दूसरों को इससे खतरा ना हो। कहा यह जा रहा है कि कर्नाटक में अब तक 33 मामले पाए गए। BELGAUM शहर में 5 मामले पूरी तरह से नेगेटिव मामले पाए गए। कर्नाटक में सिर्फ आज ही के दिन 7 नए मामले होने की खबर है। 33 मामलों में धारवाड़ में एक, कोडगु में एक, गुलबर्गा में एक, 3 मैसूर, 2 चिकबल्लापुर, 2 दक्षिण कन्नड़ा और बेंगलुरु में कुल 22, इस तरह से कुल 33 मामले में कोरोना पॉजिटिव पाया गया। धारवाड़ का नौजवान जिसकी उम्र 33 है, ऑस्ट्रेलिया मस्कत होते हुए गोवा हवाई अड्डे से हुबली पहुंचा, इसकी मेडिकल जांच में पॉजिटिव पाया गया। तो हो सल्लापुर जहां वो रहता था शख्स, उसके अतराफ में जहां पर भी उसने जा जाकर किसी से मुलाकात की होगी, तमाम को इन्हें ज़ेर निगरानी में रखा गया है। हुबली के किम्स में दाखिल किया गया है। हुबली डीसी दीपा चोलन ने बताया कि तकरीबन 175 लोगों को ज़ेर निगरानी में रखा गया है। बेलगाम शहर में भी बढ़ते खतरे को देखते हुए कर्फ्यू पर सख्त सख्ती से अमल किया जा रहा है। पचहत्तर लोगों की फहरिस्त को आम करने के बाद अवाम में भी यह डर देखा जा रहा है कि कहीं इस खतरनाक बीमारी का मरीज़, दरअसल मरीज़ नहीं है, इन पर सिर्फ निगरानी रखी गई है, कहीं वो हमारे आसपास तो नहीं है, ऐसा एक डर भी है। बेलगाम बेलगाम ज़िला में ही अब तक कोई पॉजिटिव नहीं है। यह एक खबर है ख़ास कि बेलगाम पूरे ज़िले में अब तक कोई भी पॉजिटिव इसमें नहीं पाया गया। बाहरी मुल्कों से आए अफरादों पर ज़ेर निगरानी में रखा गया है। फहरिस्त के मुताबिक सुभाष नगर में तीन, वड़गांव में एक, हिंडलगा में एक, टीवी सेंटर में तीन, शाहू नगर में दो, घटप्रभा में एक, रामतीर्थ नगर में एक और भाग्य नगर में कुल पचहत्तर लोगों की फहरिस्त आप इंटरनेट से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब इस बीमारी से निपटने के लिए बेलगाम वालों की जानिब से भी कोशिश जारी है। लोगों ने अपने आप को घरों में रखना पसंद किया हुआ है। पूरे इक्कीस दिन घरों में कैद कर लेना बड़ा मुश्किल मामला है। जाहिर है टिकटॉक पर वीडियोस बनाने वालों की भी तादाद बढ़ चुकी है। खाली खटाखट घरों में बैठकर मोबाइल पर ही अपना वक्त सर्व करते अक्सर लोग दिखाई दे रहे हैं। जो भी हो, पर कोरोना वायरस के चलते एक तरह की इमरजेंसी हुकूमत की जानिब से नाफिज की हुई है। बेलगाम शहर में ऐसे लाखों लोग हैं जिनका गुजारा कूली काम, हमाली, मजदूरी, ऑटो चलाना। कई बेवा औरतें ऐसी भी हैं जो घरों घरों में जाकर बर्तन मांज कर अपना गुजारा करती है। इन्हें कैसे दो वक्त की रोटी मयस्सर होगी? क्या सिर्फ देश के हित में लॉकडाउन करने से अपनी जिम्मेदारी से ये हुकूमत के जिम्मेदार किनारा नहीं कर सकते? मरकज़ी हुकूमत या रियासती हुकूमत को चाहिए कि फौरी तौर पर राहत का काम जारी करे। क्या हर मामले की कीमत सिर्फ गरीब ही चुकाता रहेगा? क्या ऐसा सवाल अवाम की जानिब से भी किया जा रहा है। अब देखना यह है कि हुकूमतें इस पर कितनी संजीदगी से अमल पैरा होती है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।